हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 1 मार्च और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 1 मार्च 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल से निश्चित ही आपको क्वालिटी कंटेंट मिलने वाले हैं, बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलने वाली हैं। और हाँ दोस्तों, इन सभी वीडियोज़ की पीडीएफ फाइल और क्विज आपको मिल जाएगी हमारे एप्लीकेशन mjt ऐप से। तो गूगल प्ले स्टोर से जाकर के इसे इंस्टॉल कीजिए। इस ऐप में दोस्तों आप लोग डेली क्विज सॉल्व कर सकते हो, जिसमें एक्सप्लेनेशन भी दिया जाता है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का मेरा पहला क्वेश्चन था आपसे, बायो एशिया 2021 में जीनोम वैली एक्सीलेंस अवार्ड किसे मिला? तो ये मिला भारत बायोटेक को। कर्मभूमि निम्न में से किसकी समाधि स्थल का नाम है? तो शंकर दयाल शर्मा जी की समाधि स्थल का नाम है। अब बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने कहां से अमेजोनिया वन उपग्रह प्रक्षेपित किया? तो अभी हाल ही में इसरो ने दोस्तों श्रीहरिकोटा से अमेजोनिया वन नाम का एक सैटेलाइट लॉन्च किया है। किस नाम का? अमेजोनिया वन नाम का सैटेलाइट। ये सैटेलाइट है दोस्तों ब्राज़ील का, ध्यान रखिएगा। अमेजोनिया नाम का ये जो सैटेलाइट है ये है ब्राज़ील का सैटेलाइट। इसरो ने अभी हाल ही में अमेजोनिया फर्स्ट के साथ 18 और भी सैटेलाइट्स लॉन्च किए हैं। खास बात तो ये रही दोस्तों, इस बार इसरो जो है वो रॉकेट के साथ भगवत गीता की एक इलेक्ट्रॉनिक कॉपी भेजा है और साथ ही साथ में रॉकेट के ऊपरी हिस्से पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर भी छपी हुई है। इसरो का दोस्तों ये इस बार का पहला मिशन था P S L V C fifty one. क्या? P S L V C fifty one इस वर्ष का पहला मिशन है इसरो का। पी एस एल वी का फुल फॉर्म क्या होता है? Polar satellite launch vehicle. दोस्तों ये रॉकेट है, ये रॉकेट का नाम है। इसरो के पास ही है G S L V, G S L V और P S L V. Clear? कहाँ से लॉन्च किया गया है? श्रीहरिकोटा से 28 फरवरी को सुबह दस बजकर चौबीस मिनट पर लॉन्च किया गया है। देखिए दोस्तों ये टोटल पी एस एल वी अभी तक तिरपन लॉन्च हो चुके हैं, 53 P S L V mission launch हो चुके हैं हमारे इसरो के। क्लियर? इसरो के बारे में जानिए। इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। भारत की ये स्पेस एजेंसी है। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। के सिवान जी हैं वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष। अगला देखते हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस दोस्तों प्रत्येक वर्ष 28 फरवरी को मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में। तो याद रखिएगा 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे मनाया जाता है। नेशनल साइंस डे 28 फरवरी को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 28 फरवरी 1928 में दोस्तों महान वैज्ञानिक C V Raman, C V Raman ji ने रमन इफेक्ट की खोज की थी, तो इस वजह से 28 फरवरी का दिन चुना गया है। ओके, तो 28 फरवरी को ये मनाया जाने लगा। कब से मनाया जाने लगा? उन्नीस से मनाया जाने लगा। इस बार की थीम है the future of S T I's impact on education, skill and work. ये है इस बार की theme. Clear? National science day की बात करते हैं दोस्तों सीवी रमन का। सीवी रमन जी को दोस्तों ये भारत के पहले विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार विजेता थे। 1930 में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फिजिक्स के क्षेत्र में इनको सम्मानित किया गया सीवी रमन को। भारत के अगर पहला नोबेल पूछा जाए तब आप बताएंगे दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर जी को, उनको गीतांजलि के लिए 1913 में मिला था। लेकिन विज्ञान के क्षेत्र में पहला नोबेल बात किया जाए तब सीवी रमन को आप बताएंगे 1930 में मिला था। क्लियर? डायनेमो की खोज के लिए। अच्छा, अब इन्हें उन्नीस सौ चौवन में आगे चल करके दोस्तों भारत रत्न से भी नवाजा गया, तो ये भी आपको याद रखना है। तो 28 फरवरी को उन्नीस सौ छियासी के बाद से प्रत्येक वर्ष मनाया जाने लगा विज्ञान दिवस। अगला देखते हैं, हाल ही में किस राज्य ने ई परिवहन व्यवस्था लॉन्च किया? तो अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने ई परिवहन व्यवस्था लॉन्च किया है। ई परिवहन व्यवस्था के तहत क्या होगा? इसके तहत दोस्तों अब हिमाचल प्रदेश के जो व्यक्ति हैं उनको अगर ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना हुआ या रजिस्ट्रेशन करवाना हुआ या कोई भी परमिट लेना हुआ गाड़ियों की संबंधित, तो फिर उनको कहीं पर भी किसी भी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सारी सुविधाएं, ये सारे सर्विसेज उनको ऑनलाइन मिल जाएंगी। तो ई परिवहन सेवाएं देने वाला पहला राज्य बन गया है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश दोस्तों अभी कुछ ही दिन पहले आपको बताया गया था कि ई कैबिनेट व्यवस्था शुरू करने वाला भी पहला राज्य बन गया है। अब हिमाचल प्रदेश ई विधानसभा, ई बजट, ई कैबिनेट और अब ई परिवहन सेवाएं भी दे रहा है। हालांकि ई बजट पास करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश बना था, ये आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। यूपी बना था पहला पेपरलेस, ई बजट मतलब हुआ पेपरलेस बजट। यूपी बना था, उत्तर प्रदेश बना था पेपरलेस बजट पास करने वाला पहला राज्य। अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश ने भी अपना बजट पेपरलेस ही लॉन्च किया है। क्लियर। अब आया है हिमाचल प्रदेश, तो मैप में देखिए हिमाचल प्रदेश ये रहा, ये है हिमाचल प्रदेश। राजधानी है इसकी शिमला। जयराम ठाकुर जी बीजेपी पार्टी से यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। शिकारी देवी अभ्यारण्य ये है हिमाचल प्रदेश में ही। हिमाचल प्रदेश के हाईकोर्ट की अगर बात करें तो इसके चीफ जस्टिस हैं एल नारायण स्वामी। कौन है? एल नारायण स्वामी जी हैं इसके करंट टाइम पर चीफ जस्टिस। हिमाचल प्रदेश अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर कर रहा है? हिमाचल प्रदेश दोस्तों अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है लद्दाख यूनियन टेरिटरी से, जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी से, पंजाब राज्य से, उत्तराखंड राज्य से, हरियाणा से भी शेयर करता है और उत्तर प्रदेश से भी बॉर्डर शेयर करता है हिमाचल प्रदेश। अभी दोस्तों 25 जनवरी को अभी मनाया गया था हिमाचल प्रदेश का राज्य स्थापना दिवस। ध्यान रखिएगा 24 जनवरी को यूपी का स्थापना दिवस और 25 जनवरी को हिमाचल प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया जाता है। क्लियर है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस देश के एयरफोर्स समारोह में हिस्सा लिया?
दोस्तों इंडियन एयरफोर्स श्रीलंका के एयरफोर्स समारोह में हिस्सा लेने जा रहा है। श्रीलंका अपना सत्तरवां दोस्तों स्थापना दिवस मना रहा है, इस वजह से एयर शो आयोजित कर रहा है। श्रीलंका की वायुसेना जो है, एयरफोर्स जो है, उसके द्वारा एयर शो आयोजित किया जा रहा है और उसमें भारतीय वायुसेना भी शामिल होने जा रहा है। भारतीय वायुसेना की एलसीए जो है, light combat aircraft Tejas, Tejas fighter jet इस एयर शो में हिस्सा लेने के लिए पहुंच चुका है। साथ ही साथ में इंडियन एयरफोर्स का जो सारंग है और सूर्यकिरण, ये दोनों भी, ये दोनों टीमें भी हिस्सा ले चुकी हैं। देखिए सारंग क्या होता है, सारंग जो है ये इंडियन एयरफोर्स की हेलीकॉप्टर एरोबैटिक टीम है और सूर्यकिरण जो है ये एयरक्राफ्ट टीम है। तो ये दोनों टीमें भी इसमें एयर शो में हिस्सा लेने पहुंच चुकी हैं। अभी याद होगा दोस्तों, कुछ दिन पहले ही बेंगलुरु में इंडिया का एयर शो हुआ था, जो कि एशिया का सबसे बड़ा एयर शो था। क्या था? एशिया का सबसे बड़ा एयर शो था। ओके, अच्छा तेजस फाइटर जेट से आपको याद आ रहा होगा, अभी कुछ ही दिन पहले भारतीय रक्षा मंत्रालय ने दोस्तों एच ए एल से, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से 83 L C A mark one aircraft का ऑर्डर दिया था तेजस फाइटर जेट का। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। भारतीय वायुसेना के बारे में बात करें, दुनिया की चौथी सबसे बड़ी वायुसेना है और वायुसेना दिवस मनाया जाता है 8 अक्टूबर को। भारतीय वायुसेना दिवस, अध्यक्ष हैं आर के एस भदौरिया जी, राकेश कुमार भदौरिया जी। अच्छा दोस्तों, कुछ स्टूडेंट की डिमांड है कि ये जो कंटेंट देता हूँ मैं, इसको इंग्लिश में भी ट्रांसलेटेड करके दिया जाए। तो दोस्तों थोड़ा सा आप लोग वक्त दीजिए। एक्चुअली में बात ये है कि अभी जो हमारी टीम है, ये नई नई टीम है, अभी इनको मैक्सिमम मेरा टाइम तो इन लोगों को ट्रेन करने में ही चला जाता है, सबको बताना पड़ता है क्या क्या कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेस है करना है। तो थोड़ा सा वक्त दीजिए आप लोग, धीरे धीरे करके जब ये लोग एक्सपर्ट हो जाएंगे, बाकी लोगों को ये लोग सिखा दिया करेंगे, फिर इसके बाद से आपको ये कॉन्टेंट भी इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया जाने लगेगा। तो आप लोग थोड़ा सा वक्त दीजिए, पेशेंस बनाए रखिए, आपको सब कुछ मिलने वाला है। अगला देखते हैं, वर्ष 2020 में साइबर अटैक के मामले में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत रहा है दोस्तों दूसरे स्थान पर। सबसे ज़्यादा साइबर अटैक हुए हैं जापान में। कहाँ पर? जापान में। 2020 में सबसे ज़्यादा अटैक हुए जापान में। सेकंड पर रहा इंडिया। तो इंडिया में दूसरा सबसे ज़्यादा बार अटैक हुआ है साइबर अटैक। ये रिपोर्ट अभी हाल ही में जारी किया है आईबीएम सिक्योरिटी ने। इस रिपोर्ट का नाम है X force threat intelligence index report 2021। Report का नाम याद रखिएगा, रिपोर्ट जारी करता भी आजकल पूछे जा रहे हैं, तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। दोस्तों दुनिया भर में 2020 में जितने भी साइबर अटैक हुए उनमें 7% तो अकेले इंडिया में ही हुए हैं। ओके, आईबीएम सिक्योरिटीज़ ने 130 से ज़्यादा देशों में अपना एक सर्वे किया है। 150 अरब यानी 150 बिलियन से ज़्यादा जो सुरक्षा संबंधित, सिक्योरिटी संबंधित घटनाएं हुई उस पर अपनी नज़र बनाए रखी और उसके अनुसार ये डाटा जारी किया गया है। क्लियर? अगला देखते हैं। अगला है, हाल ही में किस राज्य को देश की नंबर 1 जेल का खिताब मिला? तो दोस्तों राजस्थान राज्य की जेलों को देश की नंबर 1 जेलों का खिताब मिला है। यानी देश भर में जितनी भी जेलें हैं, जहाँ जहाँ पर भी जेलें हैं, उसमें राजस्थान की जो जेलें हैं वहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से नियम और कानून लागू किया जाता है और जेल की जो भी क्राइटेरिया है, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनको अच्छे तरीके से फॉलो कराया जाता है। तो इस वजह से राजस्थान की जेलों को पूरे भारत में पहले स्थान पर रखा गया है, दूसरे स्थान पर तेलंगाना राज्य की जेलें हैं। ये डाटा जिस रिपोर्ट में जारी किया गया है उस रिपोर्ट का नाम है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020। क्या नाम है? इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020। अच्छा, पिछले वर्ष राजस्थान की जेलों को 12वां स्थान मिला था, इस बार हाई जंप किया और टॉप पर आ गया है राजस्थान। ठीक है। अच्छा, एक और इंडिया जस्टिस रिपोर्ट से आपको याद आ रहा होगा, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट ने अभी हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की थी कि भारत भर में कौन सा राज्य है जहां पर जस्टिस बहुत ही अच्छे से दिया जाता है, यानी न्याय पाने के मामले में, न्याय दिलाने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है। तो याद रखिएगा उसमें है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र है न्याय दिलाने के मामले में टॉप पर। अगला देखते हैं। अगला है, हाल ही में किसने टाटा इनोवेशन फेलोशिप पुरस्कार 2020-21 जीता? तो अभी हाल ही में दोस्तों उत्तम लाहिड़ी ने, उत्तम लाहिड़ी को मिला है टाटा इनोवेशन फेलोशिप पुरस्कार 2020-21। उत्तम लाहिड़ी कौन है? उत्तम लाहिड़ी दोस्तों एक प्रोफेसर हैं। ये गुजरात के गांधीनगर में आईआईटी जीएन की भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के एसोसिएट प्रोफेसर हैं। तो इनको अभी हाल ही में 2020-21 के लिए टाटा इनोवेशन फेलोशिप अवार्ड के लिए चुना गया है। किसके द्वारा चुना गया है या किसके द्वारा अवार्ड दिया गया है? तो इनको डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह जी के द्वारा अवार्ड दिया गया है, जो कि हैं केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री, साथ ही साथ में भारतीय स्वास्थ्य मंत्री भी हैं। तो इन्होंने ही टाटा इनोवेशन फेलोशिप अवार्ड दिया प्रोफेसर उत्तम लाहिड़ी को। ओके, ये विज्ञान के क्षेत्र में जो उत्कृष्ट कार्य करते हैं उनको दिया जाता है। अच्छा, अगर हम लोग पिछले संस्करण की बात करें तो 2019-20 में C S I R C D R की जो प्रधान वैज्ञानिक थी डॉक्टर रितु त्रिवेदी, इनको मिला था टाटा इनोवेशन फेलोशिप अवार्ड। तो पिछली बार मिला था डॉक्टर रितु त्रिवेदी को, इस बार मिला प्रोफेसर उत्तम लाहिड़ी को। दोनों ही आपको याद रखना है। अगला देखते हैं, खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में गुलमर्ग में, जम्मू एंड कश्मीर के गुलमर्ग में आयोजित किया गया खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण। ये दोस्तों 26 फरवरी से स्टार्ट हुआ है, 2 मार्च तक चलेगा खेलो इंडिया विंटर गेम। देखिए इस मेगा स्पोर्ट्स इवेंट में दोस्तों देश भर के टोटल 1200 एथलीट्स हिस्सा ले रहे हैं। कई प्रकार के जो खेल हैं वो इसमें शामिल होंगे और बर्फ़ के पर खेले जाने वाले भी गेम इसमें शामिल होंगे। अच्छा, बर्फ़ के खेल से याद आया, अभी आइस हॉकी टूर्नामेंट हुआ था, कहाँ पर हुआ था? लद्दाख में हुआ था, ये भी याद रखना है आपको, ठीक है। आइस हॉकी टूर्नामेंट फिलहाल ये जम्मू कश्मीर में आयोजित हो रहा है, दूसरा संस्करण है, दूसरा संस्करण है जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में आयोजित हो रहा है। अगला देखते हैं, भारतीय वायुसेना ने किस देश को 1971 युद्ध का हेलीकॉप्टर भेंट किया? तो भारतीय वायुसेना ने, इंडियन एयरफोर्स ने अभी हाल ही में बांग्लादेश को, बांग्लादेश को दोस्तों 1971 युद्ध का हेलीकॉप्टर भेंट किया है। एक्चुअली में दोस्तों अभी air chief marshal R K S Bhadauria ji चार दिनों की बांग्लादेश यात्रा पर थे। 22 फरवरी को बांग्लादेश की यात्रा पर थे। ये चार दिवसीय यात्रा थी। इस यात्रा को सद्भावना यात्रा के नाम से जाना जा रहा है। किस नाम से? सद्भावना यात्रा के नाम से। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग ध्यान रखेंगे। तो वहीं पर दोस्तों बांग्लादेश की आज़ादी को याद करने के लिए, बांग्लादेश जब नया देश बना था उसकी स्वर्ण जयंती को यादगार बनाने के लिए भारत और बांग्लादेश ने एक दूसरे को विंटेज विमान गिफ्ट में दिए हैं। कौन सा विमान? विंटेज विमान गिफ्ट में दिए हैं एक दूसरे को, ठीक है। भारत ने बांग्लादेश को दिया है अलायट थ्री हेलीकॉप्टर और बांग्लादेश ने भारत को दिया है Pakistani F eighty six Sabre fighter jet, ठीक है। आपको याद होगा उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इकहत्तर के पहले ये पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, यानी पाकिस्तान का इस पर कब्जा हुआ करता था। इसी वजह से यहाँ पर Pakistani F eighty six Sabre fighter jet लिखा हुआ है, ठीक है। तो बांग्लादेश ने भारत को ये दिया है। अच्छा, ये यूज़ नहीं किया जाएगा, आप लोग ऐसा मत समझिएगा कि ये यूज़ किया जाएगा, ये एक गिफ्ट के रूप में दिया जाएगा गया है जो कि एक संग्रहालय में, एक म्यूजियम में रखा जाएगा। क्लियर है, इसी की याद में, उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध की याद में। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किस देश के प्रथम प्रधानमंत्री माइकल सोमारे का निधन हो गया? तो अभी हाल ही में पापुआ न्यू गिनी के प्रथम प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री माइकल सोमारे का निधन हो गया। इमेज में जो आपको दिख रहे हैं यही है माइकल सोमारे। इन्हें दोस्तों पापुआ न्यू गिनी का फादर ऑफ द नेशन भी कहा जाता है। इन्हें फादर ऑफ द नेशन इसलिए कहा जाता है क्योंकि 1975 में ऑस्ट्रेलिया का कब्जा जब हुआ करता था 1975 से पहले पापुआ न्यू गिनी पर, तो स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए ये उस जो द्वीप समूह था, जो पापुआ न्यू गिनी द्वीप समूह है, उसका नेतृत्व ये किया था, लीड किया था। ओके, इनकी लीडरशिप में ही पापुआ न्यू गिनी को आज़ादी मिली थी। 1975 से दोस्तों 2011 के दौरान ये चार बार प्रधानमंत्री बने और सबसे ज़्यादा, सबसे लंबे समय तक 17 वर्षों तक पपुआ न्यू गिनी के ये प्रधानमंत्री रहे। तो ये भी इनका रिकॉर्ड रहा है पपुआ न्यू गिनी के लिए, ठीक है। तो फादर ऑफ द नेशन के नाम से जाने जाने वाले माइकल सोमारे का निधन हो गया है। अगला देखते हैं, हाल ही में यूसुफ पठान ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। ये थे एक यूसुफ पठान दोस्तों एक ऑलराउंडर थे, ये बैट्समैन भी थे, बॉलर भी थे, तो ये एक ऑलराउंडर थे। इन्होंने अभी हाल ही में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। इमेज देख लीजिए, यही है यूसुफ पठान। ओके, इन्होंने 2007 में इंडियन क्रिकेट टीम में डेब्यू किया था। केवल सत्तावन वनडे मैचेज ही खेल पाए और 22 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच ही खेले हैं इन्होंने इंडिया के लिए। इनका कैरियर बहुत ज़्यादा लंबा नहीं रहा। इन्होंने लास्ट वनडे मैच खेला था 2012 में। हालांकि ये आईपीएल वगैरह में ये लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे।
ICC T twenty world cup 2007 में और आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2011 के में, क्योंकि भारत ने जीता था और भारत की विजेता टीम में ये हिस्सा थे, ठीक है। तो भारत के लिए 810 ओडीआई रन इन्होंने बनाए हैं, 236 टी ट्वेंटी रन इन्होंने बनाए हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 46 विकेट भी ये ले चुके हैं। क्लियर? तो इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। तो बस दोस्तों ये तो थे आज के दिन के करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो आप लोग लाइक भी कर दिए होंगे। नहीं लाइक किए हो तो लाइक जल्दी से कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के पास और इसकी क्विज जाकर के आप लोग mjt ऐप पर सॉल्व कर लो। कहाँ पर? mjt ऐप पर फुल डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ क्विज दी जाती है, सॉल्व कीजिए उसे, पीडीएफ भी डाउनलोड कीजिए। और हाँ दोस्तों, डेली स्टैटिक जीके की सीरीज स्टार्ट हुई है डेली 8 पीएम पर, 8 बजे शाम को तैयार रहा कीजिएगा आप लोग। डेली इवनिंग में topic by topic static GK आपका तैयार कराया जाएगा। बात करते हैं अब क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का पहला क्वेश्चन आपके लिए, भारत 2021 में कौन सी भी बार ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा? अगला, एक स्कूल एक आईएएस योजना किस राज्य की योजना है? दोनों की ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा। आप लोग दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हो, MJT Education लेकर के सर्च कीजिएगा, टेलीग्राम चैनल का नाम है, उससे आप लोग ज्वाइन हो जाओ। वहाँ पर आपसे डेली कुछ ना कुछ पोल कराया जाता रहता है या फिर स्टडी मटेरियल्स भेजे जाते रहते हैं, क्विजेस कराई जाते रहते हैं। आप डिस्कशन भी कर सकते हो, अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो टेलीग्राम चैनल आप लोग ज़रूर ज्वाइन करो। बस दोस्तों रखते हैं इतना ही वीडियो में आज की, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।